आज का पंचान आज फालगुन कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथी और शुक्रुवार का दिन है चतुर्थी तिथी आज सुबह 7 बचकर 58 मिनिट तक रहेगी उसके बाद पंचमी तिथी लग जाएगी आज शाम 4 बचकर 45 मिनिट तक ध्विती योग रहेगा साथ ही आज रात 12 बचकर 18 मिनिट तक हस्त नक्षत्र रहेगा आकाश मंदल में कुल 27 नक्षत्र स्थित होते हैं उन्ही में से हस्त तेरवा नक्षत्र है शुब मुहुर्थ चतुर्थी तिथी आज सुबह 7 बचकर 58 मिनिट तक रहेगी ध्विती योग आज शाम 4 बचकर 45 मिनिट तक रहेगी हस्त नक्षत्र आज रात 12 बचकर 18 मिनिट तक रहेगी सुर्योध्य सुर्यास्त का समय आज सुर्योध्य सुबह 7 बचकर 4 मिनिट पर होगा तथा सुर्यास्त शाम 6 बचकर 5 मिनिट पर होगा आज का राशिफर्द, मेश राशी आज का दिन आपके लिए खर्चा भरा रहने वाला है आप अपने खर्चों को लेकर परेशान रहेंगे, जिससे आपकी अपने पार्टनर से भी कहा सुनी हो सकती है आपको आज अपनी माताजी से किसी किये हुए वादे को पूरा करना होगा, नहीं तो वहाँ आपसे नाराज हो सकती है आपकी किसी पुराने मित्र से आज लंबे समय बाद मुलाकात होगी व्रिश राशी आज का दिन कुछ मुश्किनों भरा रहने वाला है, लेकिन भाग्य का पूरा साथ मिलने से कामों को आसानी से पूरा कर पाएंगे आपको कुछ मौसमी बीमारी अपनी चपेट में ले सकती हैं, जिनसे आपको बचना होगा परिवार के लोगों का साथ आपको भरपूर मात्रा में मिलता रहेगा आप अपने किसी काम को लेकर अपने भाईयों से मदद मांग सकते हैं मिथुन राशी आज का दिन आपके लिए आए में विद्धी दिलाने वाला रहेगा आप सामाजिक कारेक्रमों में पूरी रुची रखेंगे जिससे आपके मान सम्मान में भी विद्धी होगी आपको किसी पुरसकार के मिलने से खुश्या बनी रहेंगी परिवार के सदस्य आपके लिए छोटी मोटी पार्टी का आयोजन कर सकते हैं करक राशी आज के दिन आपके चारों और का वातावर्ण सुख्मय रहने वाला है आपको एक के बाद एक खुश्खबरी सुनने को मिलती रहेगी जिसमें आपको प्रसंता बनी रहेगी यदि आप किसी नए वाहन को खरीदने की योजना बना रहे थे तो वह भी आज पूरी हो सकती है किसी सरकारी अधिकारी की मदद से आपका कोई कानूनी काम पूरा हो सकता है सिंग राशी आज आपको साज़ेदारी में किसी काम को करना बहतर रहीगा आप अपने कार्यक्षेत्र में किसी पर भी भरोसा बहुत ही सोच विचार करें आप यदि सोच समझ कर कोई निर्णे लेंगे तो वहाँ आपके लिए लाबदायक रहेगा यदि आपने जल्दबाजी में कोई निर्णे लिया है तो वहाँ तो आपके लिए समस्या बन सकता है कन्या राशी आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है ओनलाइन काम कर रहे लोगों को कोई बड़ा ओडर मिलने से उनकी प्रशंसा का ठिकाना नहीं रहेगा आपकी इंकम में भी आज थोड़ी व्रिद्धी होगी आपका कोई महत्वपून काम यदी अटका हुआ है तो वहाँ आज पूरा हो सकता है तुला राशी आज का दिन आपके लिए किसी जरूरी कार्य को करने के लिए रहेगा आपको कुछ व्यवसायों की चंताओं से दूर रहना होगा जो लोग राजनीती क्षेत्रों में कार्यरत है उन्हें आज कोई बड़ा पद मिल सकता है घर परिवार में चल रही अन्बन को आप बातचीत के जरीए सुलजाएं और दोनों पक्षों की बात अवश्य सुनें व्रिश्चिक राशी आज का दिन आपके लिए मिलाजुला रहने वाला है नौकरी में कार्यरत लोगों के उपर दबाव अधिक रहने के कारण वह परेशान रहेंगे अपनी आख वकान खुले रख कर कार्य करें नहीं तो परेशानी हो सकती है आपको एक साथ कई काम मिलने से आपकी व्यगरता बढ़ेगी विदेश में रह रहे किसी परिजन से आपको कोई शुप सूचना सुनने को मिल सकती है धनु राशी आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है प्रेम जीवन जी रहे लोग आज साथी के साथ रोमानी दिन व्यतीत करेंगे आपकी अपने भाईयों से कुछ गल्तफमी के कारण रिष्टों में दूरी आ सकती है जिसे आपको दूर करने की पूरी कोशिश करनी होगी आप अपनी चतर बुद्धी का प्रयोग करके कार्यक शेतर में शत्रों को आसानी से मात दे पाएंगे मकर राशी आज का दिन सामाजिक शेतरों में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है परिवार में उनका मान सम्मान और बढ़ीगा उन्हें कोई नया पद भी मिल सकता है यदि आज अपने किसी मित्र से कोई अन्बन की स्थिती उत्पन्न हो तो आपस में धैर्य बनाए रखें आपको आज अपने मन में किसी भी बात को नहीं रखना है कुम्भ राशी आज के दिन आपके चारों और का वातावन सुखमय रहने वाला है आपको जीवन साथी का सहयोग वसानिध्य भरपूर मात्रा में मिलता दिख रहा है आप अपनी सेहत के प्रती सचेत रही है अत्यधिक कले भुने भोजन से परहेज रखें नहीं तो आपको पेट दर्द आदी जैसी समस्या परेशान कर सकती है मीम राशी आज का दिन आपके लिए चंताओं से मुक्ती दिलाने वाला रहेगा किसी काम को पूरा होने से आपका आत्मविश्वास भी मजबूत रहेगा आप यदि कुछ नया करने की कोशिश में लगे हुए हैं तो वह भी आज पूरा हो सकता है पारिवारिक रिष्टों में यदि किसी बात को लेकर दरार आ गई थी तो आप उसे भी दूर करने में काम्याब रहेंगे